नमस्कार साथियों, आपके सामने कक्षा ट्वेल्थ विषय Rasayana Vigyan का अर्धवार्षिक परीक्षा का प्रश्न पत्र 2023-24 आपके स्क्रीन के सामने है। पेपर का पूर्णांक है 40 अंकों का और समय दिया गया है तीन घंटे पंद्रह मिनट। तो पेपर के क्वेश्चन हम हल करते हैं। मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी एक पेपर हल करवाया था जिसमें, जिससे इस पेपर में काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं जो आपकी स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन नंबर एक कि डी ब्लॉक तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब एन माइनस वन डी एक से दस एन एस वन से टू। इसके बाद ये पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए है। अगला क्वेश्चन है कि C S three C L plus two N A plus C S three C L dry ether C S three C S three plus two N A C L ये अभिक्रिया है। अगर आपको याद हो तो मैंने लास्ट पेपर जब हल किया था उसमें हमने वुर्ट्ज़ अभिक्रिया पढ़ी थी, तो ये कौन सी अभिक्रिया है? वुर्ट्ज़ अभिक्रिया। तो क्वेश्चन दो का राइट आंसर वुर्ट्ज़ अभिक्रिया हो जाएगा। एक बात याद रखना कि जब गाटमान अभिक्रिया और सैंडमायर अभिक्रिया, ये भी मैंने लास्ट वीडियो के अंदर इनको समझाया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वो भी आपके सामने। अगर आपको इन प्रश्नों के आंसर आते हैं तो आप मुझसे पहले कमेंट्स में बताने की कोशिश करें, जिससे आपको काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, फ्रेओन बारह है, तो फ्रेओन बारह का सूत्र होता है C F two C L two, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगला है, निम्न में से डाइसेक्राइड है, तो डाइसेक्राइड तीन होती है, सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। तो क्वेश्चन चार का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? द, उपरोक्त सभी। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में भी अगर हाफ ईयरली का एग्जाम का पेपर Chemistry का हो चुका है तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन कर लें और उस पर ज़रूर भेजें, जिससे उसका भी क्वेश्चन आंसर उसको हल करवाया जा सके। अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है कि मोलरता की इकाई बताइए। तो मोलरता की केवल इकाई पूछिए तो इकाई क्या होती है? मोल प्रति लीटर। तो मोलरता की इकाई क्या होती है? मोल प्रति लीटर। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने कि वैद्युत अपघटनी सेल को परिभाषित कीजिए। वैद्युत अपघटनी सेल को परिभाषित कीजिए, तो इसके लिए हम क्या लिखते हैं? वह सेल जो विद्युत ऊर्जा को, वह सेल जो विद्युत ऊर्जा को किसमें परिवर्तित करता है? रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। वह सेल जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है उसको हम क्या बोलते हैं? वैद्युत अपघटनी सेल कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, डेनियल सेल का नामांकित चित्र बनाइए। सिंपल सा है, तो एक आप इधर एक पात्र इधर बनाओगे, दूसरा पात्र इधर बनाओगे, और दोनों पात्र में धातु का इलेक्ट्रोड लगा होता है जो मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है इधर, और इनको जोड़ने के लिए हमने एक गैल्वेनोमीटर से इनको जोड़ दिया है। अब देखो, ये है इलेक्ट्रोड जो कॉपर धातु का होता है, जो कैथोड के रूप में कार्य करेगा, और इसके अंदर जो विलयन है वो कॉपर सल्फेट का विलयन भरा होता है। ये है जो जिंक धातु का एनोड, जिंक धातु का होता है जो आपके एनोड के रूप में कार्य करता है, और उसमें विद्युत अपघट्य के रूप में जिंक सल्फेट का विलयन भरा होता है। परिपथ को पूरा करने के लिए एक उल्टे यू आकार की नली से इनको जोड़ दिया जाता है, जिसको हम बोलते हैं लवण सेतु। तो उम्मीद है कि आपको ये डायग्राम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि अगला क्वेश्चन था आपका आठ नंबर कि C R H two four C L two C L के आयनन समावेशी का सूत्र लिखिए। तो इसके आयनन समावेशी कैसे बनेंगे? दो बनेंगे, एक तो C R H two O four B R two, इसमें प्लस आ जाएगा। दूसरे समावेशी में क्या एक सी एल अंदर चला जाएगा और एक बी आर बाहर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा C R H two O four B R, या सॉरी एक बी आर आएगा और यहाँ पर एक सी एल आ जाएगा और यहाँ पर प्लस। तो ये इसका फॉर्मूला रहेगा। तो ये इसके आयनन समावेशी बन गए। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्बोक्सिलेट आयन की अनुनादी संरचना बनाइए। तो पहले बात तो कार्बोक्सिलेट आयन का आपको सूत्र होना चाहिए। सूत्र क्या होता है? R C double bond O minus. Carboxylate ion का सूत्र क्या होता है? R C double O minus. इसकी अनुनादी संरचना आप कैसे बनाओगे? R C double bond O, एक सिंगल बॉन्ड से ओ और यहाँ माइनस, एक तो स्ट्रक्चर ये बन जाएगी, दूसरी क्या बनेगी? R C O minus double bond O. ये क्या बन गई आपकी कार्बोक्सिलेट आयन की अनुनादी संरचना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए। कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो कॉपर का परमाणु क्रमांक उनतीस दिया तो सी यू उनतीस, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है argon three D ten four S one. Copper का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? Three D ten four S one. इस कॉपर के अलावा एग्जाम में बहुत बार क्रोमियम का भी पूछ लिया जाता है। तो क्रोमियम क्या क्या होता है? Argon three D five four S one होता है। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि जिंक, कैडमियम और मरकरी ये तीनों कौन से ब्लॉक के तत्व हैं? डी ब्लॉक के तत्व हैं। तो जिंक, कैडमियम और मरकरी को हम संक्रमण तत्व क्यों नहीं मानते? क्योंकि इनका, क्योंकि इनका डी कक्षक सामान्य व आयनिक अवस्था दोनों में डी कक्षक पूर्ण भरा होता है कि इनका डी कक्षक है वो सामान्य अवस्था या आयनिक अवस्था दोनों में पूर्ण भरा होता है। इस कारण से जिंक, कैडमियम और मरकरी को हम क्या संक्रमण तत्व नहीं मानते। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि जिंक, कैडमियम और मरकरी ये जो तत्व है वो आवर्त सारणी के कौन से वर्ग में आते हैं? जल्दी से कमेंट्स में बता दीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कोलराउश का नियम लिखें। तो क्या है कि अनंत अनुताप पर किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, अनंत अनुताप पर किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता उसके आयनों की मोलर चालकता मतलब धनायन और ऋणायन की मोलर चालकता के योग के बराबर होता है। तो इसका फॉर्मूला कैसे लिखोगे? लैम्डा अनंत एम इक्वल लैम्डा अनंत प्लस और लैम्डा अनंत माइनस। तो ये इसको इस रूप से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न अभिक्रियाओं को आपको किस रूप में रिप्रेजेंट करना है? रासायनिक समीकरण के रूप में रिप्रेजेंट करना है। तो अगर आपको याद हो तो स्वार्ट्स अभिक्रिया मैंने अपने लास्ट क्लास का जो जो पेपर हल करवाया था उसमें ये रिएक्शन आपको हल करवाई थी, तो ये आप वहाँ से दे सकते हो। वुर्ट्ज़ फिटिग अभिक्रिया को अगर एग्जाम्पल के रूप में रिप्रेजेंट करना है तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि C S three C L plus दो एन ए प्लस बेंजीन वाले पर यहाँ पे एक सी एल जोड़ दिया, और ये क्रिया होती है आपके ड्राई ईथर की उपस्थिति में। तो यहाँ से एक सी एल, यहाँ से दो एन ए और ये सी एल बाहर चला जाता है और बेंजीन वाले के ऊपर आपका ये सी एस थ्री जुड़ जाता है। अब ये बताओ बेंजीन वाले के ऊपर जब सी एस थ्री जुड़ा होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? लिखो, प्रैक्टिस लिखोगे तभी आप सीख पाओगे। बेंजीन वाले के ऊपर सी एस थ्री जुड़ा होता है तो उसको हम टोलुइन कहते हैं। क्या कहते हैं? टोलुइन कहते हैं। अगले क्वेश्चन, फिनोल की फिनोल की निम्न के साथ अभिक्रिया, अगर फिनोल की अभिक्रिया आप सांद्र एच एन ओ थ्री के साथ कराओगे तो क्या बनेगा? पिक्रिक अम्ल। ये लास्ट पेपर जो हल कराया था उसमें भी क्वेश्चन आया था। और ब्रोमीन जल के साथ अभिक्रिया कराओगे तो आपका उत्पाद है यहाँ ओ एच, एक बी आर इस कार्बन पे, दूसरा बी आर इस कार्बन पे और तीसरा बी आर इस कार्बन पे जुड़ जाएगा। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि निम्न अभिक्रियाओं को पूर्ण करें। तो बेटा ये रिएक्शन, ये क्वेश्चन काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है। देखो यहाँ पर क्या होता है कि अगर आप ये क्या आपका एमाइड है, एमाइड की अभिक्रिया B R two K O H, K O H के साथ कराओगे तो एक के रूप में आपका प्राथमिक एमीन बनेगा। और ये अभिक्रिया कौन सी है आपकी यहाँ पे हाफ मान ब्रोमाइड, हाफमैन ब्रोमाइड निम्नीकरण अभिक्रिया है। और फिर ये जो प्राथमिक एमीन बन गया, इसकी अभिक्रिया C S three C H C L three plus K O H से कराओगे तो ये आपकी कार्बिल एमीन अभिक्रिया है और यहाँ पर आइसोसाइनाइड बनेगा। क्या बनेगा? आइसोसाइनाइड बनेगा, जो इस अभिक्रिया का क्या नाम है? कार्बिल एमीन। ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में भी आपसे पूछा गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न यौगिक को उनके बढ़ते हुए क्षारीय क्रम में व्यवस्थित करने का क्रम पूछते, कारण पूछते। तो सबसे पहले आपको बताना है सबसे अधिक क्षारीयता होती है एथिलामीन की, उससे कम होती है एमीन की और सबसे कम होती है एनिलीन की। तो बढ़ते हुए क्रम की बात कर रहा है तो सबसे बढ़ते हुए क्रम का मतलब जिस, जिसका सबसे कम होता है उसको सबसे पहले लिखते हैं। तो C six S five N H two इसको बोलते हैं एनिलीन, उससे अधिक होती है अमोनिया की और उससे भी अधिक होती है C two S five N H two की होती है। ठीक है, इसके बाद वाले क्वेश्चन थोड़े बड़े हैं तो आप उसको संभाल कर सकते हैं। मैंने आपकी स्क्रीन पर ला दिया है कि प्रोटीन के विकृतीकरण को उदाहरण से समझाइए। अगला क्वेश्चन है, 180 ग्राम 160 ग्राम मेथिल अल्कोहल के मिश्रण में प्रत्येक मोल भिन्न कैसे ज्ञात करेंगे। विद आपको मैंने आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन घुमा दिया, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लें और इन क्वेश्चनों की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि इनमें से काफ़ी क्वेश्चन है वो आपको आपके Half Yearly Exam या बोर्ड एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। पिछला मैंने वीडियो हल करवाया था, आप उसको देख सकते हो, उससे भी काफ़ी क्वेश्चन इसके अंदर रिपीट हुए। इसी के साथ आज की क्लास को हम समाप्त करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसको ज्वाइन कर लें। जैसे ही आपके डिस्ट्रिक्ट में Half Yearly Exam होती है आप उसका पेपर जरूर सेंड करें। जय हिंद, जय भारत।
पापा।